Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, यूपी स्टेट के mop up round का शेड्यूल जारी हो चुका है। मैं आपको इसमें डेट वाइज शेड्यूल बताऊंगा। इसके बाद में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, क्या इसकी कंडीशनें रहेंगी, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो एक बार सबसे पहले इसका शेड्यूल देख लेते हैं। तो ये ऑनलाइन registration फिर से होते हैं इसमें mop up में यूपी स्टेट में। तो 23 मार्च से लेके 26 मार्च 22 तक ये ऑनलाइन registration है। मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी वो 26 मार्च 22 को की जाएगी। तो जिन कैंडिडेट ने यूपी स्टेट के लिए registration नहीं किया है उनको फिर से registration करना है, और जिन्होंने ऑलरेडी registration कर रखा है उनको seat अलॉट नहीं हुई है उनको registration करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन वन थाउजेंड रुपीज़ उनको पे करना होगा। ये registration fees उनको mop up के लिए पे करनी होती है। अभी इसमें जो government medical college और डेंटल कॉलेज हैं उनका 29 मार्च 22 को ऑफलाइन counseling होगा, वो 11 बजे के बाद में होगा, दोपहर 11 बजे के बाद। इसके बाद में जो private medical college हैं उनका 30 मार्च और 31 मार्च 11 बजे बाद में होगा। इसके बाद जो डेंटल कॉलेजें हैं उनका फर्स्ट अप्रैल और second अप्रैल को ऑफलाइन counseling होगा। और जो admission लेने की जो डेट होगी वो उसी दिन की होगी। मान लो कोई government में admission ले रहा है तो उसकी जो जिस दिन की अलॉटमेंट डेट है government की 29 मार्च, तो 29 मार्च को ऑन स्पॉट वहीं admission लेना होगा। ऐसे ही private medical college के कैंडिडेट को भी तुरंत ही वहाँ ऑन स्पॉट admission लेना होगा। 30 और थर्टी मा, फर्स्ट मार्च को जब उनको seat अलॉट हो जाती है तो वहाँ पर ही उनको admission लेना होगा। अब हम इसकी कंडीशनें देख लेते हैं। तो mop up राउंड में जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं कैंडिडेट, चाहे कोई सा भी जिसने रजिस्टर कर रखा वो कैंडिडेट और जो नया registration कर रखा है वो कैंडिडेट, सभी को registration fees one thousand rupees pay करनी होगी। ये ऑनलाइन होगी, तो आप वेबसाइट पर जाकर के ये ऑनलाइन registration fees पे कर दें इसमें। इसके बाद जो mop up राउंड ऑफलाइन होता है वो केजीएमयू जो King George medical university Lucknow है वहाँ के क्लाम सेंटर में किया जाएगा। तो जो 29 को कैंडिडेट वहाँ पर प्रेजेंट होंगे वो 11 बजे प्रेजेंट रहेंगे और जो बाकी डेट्स हैं वो 10 बजे रिपोर्ट करेंगे कैंडिडेट ऑफलाइन counseling के लिए। इसके बाद में इसमें जो फर्स्ट और second राउंड में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट नहीं हुई है वो कैंडिडेट इसके लिए eligible हैं। इसमें अपग्रेडेशन का कोई ऑप्शन नहीं होता है। इसके बाद में फर्स्ट और second राउंड में जिन कैंडिडेट ने admission ले लिया है या फिर admission नहीं लिया है या फिर रिजाइन दे दिया है तो वो mop up राउंड के लिए eligible नहीं है।
अगर किसी कैंडिडेट ने bds course से रिजाइन दिया है और mbbs में वो अपग्रेड करना चाहता है तो वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, रिजाइन दे दिया तो। इसके बाद में ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने किसी स्टेट में admission लेने ले लिया है, ऑल इंडिया में admission ले लिया है, तो वो mop up round में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है। अब government में जो admission लेना चाहते हैं government medical college में, वो थर्टी थाउजेंड की सिक्योरिटी मनी का DD लेकर के जाएंगे और जो private medical college में admission लेना चाहते हैं वो टू लाख की DD का DD लेकर जाएंगे, टू लाख का अमाउंट का DD लेकर के जाएंगे। और जो private डेंटल कॉलेज में admission लेना चाहते हैं वो वन लाख का DD directed sorry director general medical education and training UP payable at Lucknow के नाम पर ये DD लेकर जाना अनिवार्य है। ये DD में ही मान्य होगा, कैश या फिर ऑनलाइन डिपॉजिट नहीं होगा इसमें। तो जो government में admission लेना चाहते हैं थर्टी थाउजेंड की DD लेके जाएंगे, जो private medical college में admission लेना चाहते हैं टू लाख की DD लेके जाएंगे और जो private bds में admission लेना चाहते हैं वो वन लाख की DD लेकर के जाएंगे। ये कंडीशन है इसमें DD की। इसके बाद में जिन कैंडिडेट की सिक्योरिटी मनी पहले डिपॉजिट है, नोडल सेंटर पर डिपॉजिट करवा रखी है और उनको कोई seat नहीं मिली है और जहां पर उन्होंने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाया है, तो वो ऐसे कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वो वहां से अपनी DD कलेक्ट करके फिर mop up round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब जो अलॉटमेंट होगा उसके तुरंत बाद, उसके तुरंत बाद ही admission की जो प्रोसेस है admission का ऑन स्पॉट ही, यानी कि वहां पर ही पूर्ण की जाएगी, संपन्न की जाएगी। इसके बाद mop up round के समय कैंडिडेट के पास में सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होंगे, जो कैटेगरी सर्टिफिकेट होता है, जाति प्रमाण पत्र और अन्य कोई डॉक्यूमेंट्स होते हैं तो वो उनको लेकर जाने हैं। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वहाँ उनके साथ होना चाहिए, नहीं तो फिर seat अलॉट नहीं होगी। इसके बाद में जो private medical college हैं, जो private medical college हैं उनमें कैंडिडेट को admission ले लिया, मान लो admission हो जाता है उनका, तो इसमें साढ़े दस लाख रुपए का ट्यूशन fees का DD आपको पहले लेकर जाना है। पहले चाहे आपका वहाँ पर अलॉटमेंट किसी भी कॉलेज में हो, पहले आप counseling के लिए पार्टिसिपेट करने जाएँगे तो इसमें सिक्योरिटी मनी टू लाख का तो लेके जा ही रहे हैं, उसके अलावा साढ़े दस लाख का ट्यूशन fees का DD और लेकर के जाएँगे, चाहे उनका admission किसी भी कॉलेज में हो। इसके अलावा सिक्योरिटी धनराशि हो गया, हॉस्टल fees इसमें लिखा है साढ़े चार लाख का DD लेकर के जाएँगे, तो मेरे को ये लगता है कि यहाँ थोड़ा मिसप्रिंट हुआ है, क्योंकि हॉस्टल और मेस की जो fees है वो डेढ़ लाख रुपीज है। तो हो सकता है इसका वैसे एक बार कंफर्मेशन कर लेंगे कि ये साढ़े चार लाख ही लेकर जाना है या डेढ़ लाख लेके जाना है, गलती से हो गया है तो इसका एक बार कंफर्मेशन कर लेंगे। तो ये बैंक ड्राफ्ट भी महानिदेशक चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश यानी कि director general medical education and training UP pay payable at Lucknow के नाम से बनवा कर ले जाना है। तो DD में आपका सिक्योरिटी मनी का DD हो गया दो लाख का, ट्यूशन fees का साढ़े दस लाख का हो गया और हॉस्टल fees का DD लेकर जाना है। इसके बाद में ये जो आप जो डेंटल कॉलेज के लिए DD लेकर के जाएँगे, जो private डेंटल कॉलेज के प्रवेश के समय जो उनका ट्यूशन fees का लेके जाना है वो दो लाख का DD ले जाना है। जैसे private medical college की कंडीशन में आप साढ़े दस लाख का ले जा रहे हैं, ऐसे ही अगर private डेंटल कॉलेज में admission लेना चाहते हैं तो ट्यूशन fees दो लाख का अमाउंट का DD लेकर के जाना है और DD भी उसी के नाम से लेके जाना है जो आप medical के नाम से बनवा रहे हैं, director general medical education and training UP payable at Lucknow के नाम से आपको लेकर के जाना है। इसके बाद में इसके बाद में ऐसा है कि जो डिफरेंस रह जाता है, जैसे कि मान लो साढ़े दस लाख का आप DD लेके जा रहे हैं ट्यूशन fees, उसके बाद में आपको एक कॉलेज अलॉट हो जाती है, जैसे सीतापुर ही हो जाता है, तो उसका fees दस लाख सतहत्तर हजार रुपए है। तो जो डिफरेंस अमाउंट है, यानी साढ़े दस लाख का तो आप DD ले जा रहे हैं, उसके बाद में जो दस लाख सतहत्तर हजार का जो डिफरेंस अमाउंट है, सत्ताईस हजार रुपये बैलेंस हो गए। ये बैलेंस आपको फिर ऑनलाइन डिपॉजिट करना है, वहां पर ऑनलाइन वहां पर डिपॉजिट करना है। तो जो कॉलेज अलॉट होती है उसका डिफरेंस जो रहेगा वो आपको फिर उसके बाद में ऑनलाइन डिपॉजिट करना होगा। उसी समय admission के टाइम में ऑन स्पॉट ही वो आपको वहां पर डिपॉजिट करना होगा। तो इस प्रकार की इसमें कंडीशन है, ऐसी व्यवस्था करके जाएं अपने, क्योंकि वहां सारा सब कुछ जो होना है admission के टाइम में सारा सब कुछ वहां ही होगा।
तो ये जानकारी थी mop up राउंड के बारे में। बाकी अपडेट मिलते ही हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।